नजबसकार दोस्तों मैं दरेशक से और आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं क्वालिटी क्या होता जिन क्वालिटी प्रॉड़ट्थ क्वालिटी सर्विसेश की लीए बात करते हैं हम लोग इतने सारे पैरा मीटर्स होते हैं अखिर वहां चीज होती क्या है आज इस कोई भी प्रोड़क्ट या कोई भी सर्विस जब वो उसकी एक्सपेक्टेशन को रिक्वार्मेंट को और स्टेंडर्ड स्पेसिफिकेशन को या तो मीट करें या फिर उनसे आगे निकल जाए है ना वो क्वालिटी होती में सीधी सी सिंपल भाषा में जो प्रोड़क्ट हमा के स्टेंडर में जो प्रोड़क्ट आए वह कॉलिटी प्रोड़क्ट होता है चली एक डेफिनेशन देखते हैं आगे इसकी क्वालिटी कि हम एक एक्यामपल लेते हैं मोवाइल फोन का हम बात करेंगे जिससे पहले के टाइम में अभी तो खेर स्मार्ट फोन चलते हैं पह वो भी उसके कंजिमर थे वो सारे उसकी सर्विसेस से उसके बैटरी पावाव बैटरी बैकप से और फिर जैसे वह तूटता नहीं था कहीं से बीडर जाए तब भी वह चलता रहता था तो उससे कस्टुमर बहुत ज्यादा खुश थे बहुत ज्यादा सैटिस्फेक्शन था तो वह उसकी quality थी लेकिन टाइम के बाद जैसे नोकिया ने अपने प्रोडक्त में चेंजेस नहीं किये दूसरे मॉयल फोन्स ने चेंजेस करते गए तो वह आगे निकल गए अभी नोकिया का फोन्स अल्मोस्ट बंद हैं लेकिन उस टाइम की अगर हम बात करें तो नोकिया क फोन के लावा आपको कहीं भी कोई दूसरा फोन नहीं दिखता था अल्मोस्ट एटी परसेंट मार्केट नोकिया ने कवर किया हुआ था तो यह क्वालिटी पैरामीटर्स होते हैं मतलब क्वालिटी होती ही प्रोड़क्ट को लेकर जब हमारे कस्टुमर हमसे हमारे प्रोड़क्ट जो होता है वह वह क्वालिटी प्रोड़क्ट या क्वालिटी सर्विसेज होती है अ